वो बताए थे मेरे पापा की पचास लाख रुपया है, ठीक ना। तो बताए कि ये मतलब यहाँ पे झोरा में पैसा रुपया कस के अशोक ने घर को लेके गया, कि ज़बरदस्ती मतलब ये यहाँ से ले गया और रास्ते में चाबियों खोल लिए, ये सब पूरा जो भी रुपया पैसा था सब निकाल लिए। और निकालने के बाद मतलब इसी घर में वो निकालने के बाद फिर दोबारा फ़ोन करके kinnar लोगों को बुलाया। बुलाने के बाद ये सब मिल के इसी में घर में मेरे पिताजी को दफनवा दिया और मेरे से भेंट भी नहीं हो पाया।
घर में बंद कर देलन जा, अंदर घर में। आ मैं आदमी के गेट में बंद कर देले रहन जा।
अशोक थे, उससे पहले ये कह रहे थे कि जो निकालेगा लसिया उसका हाथ काट डालूंगा।
लोगों के कमाने के तरीके हजार होते हैं, बस इंसान सोचता है कि मैं किस तरह से कमा करके अपनी रोजी रोटी चला पाऊँ। एक ऐसे व्यक्ति जिनके बारे में बात किया जाए तो शुरुआत उनकी हुई थी डांसिंग की दुनिया से। लगातार वह बैंड पार्टी में नाचते थे, बैंड पार्टी में नाचते नाचते परिवार की रोजी रोटी चलाते थे। रोजी रोटी चलाने के बाद एक ऐसा समय आया कि उनका साथ मिल गया किन्नरों के साथ, और किन्नरों का साथ इस तरह से कि उनके दो बच्चे भी थे, एक लड़का और एक लड़की, पत्नी भी थी। लेकिन जब किन्नरों का साथ हुआ उसके बाद धीरे धीरे उनके अंदर बदलाव आया और किन्नरों की दुनिया में ही बस गए। लगातार बीस वर्ष साथ रहने के बाद ऐसी घटना उनके साथ आज से तीन महीने पहले हुई, जिनके बारे में सुन करके आपके आंखों से आंसू आ जाएंगे कि यह एक ऐसी घटना उनतीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस की वह रात, जिस रात उनकी पत्नी ने ना तो सही से खाना खाया होगा ना तो सही से सोया होगा। अब बताते हैं घटना क्या थी। सबसे बड़ी घटना ये थी कि उस व्यक्ति को, उस घर को उन्होंने बनाया था, उसी घर में उनको दफना दिया गया। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ गाजीपुर ज़िले के एक ऐसे kinnar समाज के साथ रहने वाले माला की, जिनका नाम था जयप्रकाश। मैं उनके घर पर हूँ। आप ये देख सकते हैं किस तरह से उनकी उसी घर में, जिस घर में उनका परिवार रहा करता था, जिस घर को बड़ी पैसे के साथ पैसे लगा करके उस घर को बनवाया, उसी घर में उनको दफना दिया गया। घटना वो किस तरह से थी, कैसे थी, इनके बारे में उनके बच्चे से और उनकी पत्नी से पूछा जाएगा कि यह जो घर में जो ये दिखाया दफनाया गया है, आप देख सकते हैं पूरी मिट्टी है, पूरी मिट्टी है, उसके ऊपर दिया जलाया गया है, अगरबत्ती जलाई गई है, इसलिए कि उनकी पत्नी अभी भी उनके मृत्यु को, उनके शरीर को, उनकी आत्मा को नहीं भूल पाई है। आइए उनसे बात करते हैं। भैया, ये घटना ऐसे कैसे हुई थी, कुछ पता है इसके बारे में आप?
जी मैं तो अढ़ाई महीने के लिए मतलब हैदराबाद था।
जी,
ये जब से रूम बना मतलब यहाँ पे पूरा बनवा उना के मैं गया था, पापा के साथ में था यहाँ।
हैदराबाद कब गए थे आप?
हम मतलब गए थे, हमारे को तीन महीना ऐसे ही हो गया, अढ़ाई महीना मतलब।
अच्छा, अढ़ाई महीना मरने से पहले उनका अढ़ाई महीना था।
हम्म, हाँ जी।
जी
तो मतलब उससे पहले मतलब मैं अढ़ाई महीना जाके मतलब टोटल हो गया मतलब आते टाइम में।
जी, आते समय
तो हमारे आने से पहले मतलब ये मेरे पे खबर गया उनतीस तारीख को आपके पिताजी का बोला नहीं जा रहा, चाल नहीं जा रहा है, मतलब आवाज़ नहीं आ रही है।
उनतीस तारीख को कि अट्ठाईस तारीख को?
उनतीस तारीख को, अट्ठाईस तारीख को मैं बात कर रहा था पापा से वीडियो कॉलिंग।
तो उन अच्छा, अट्ठाईस तारीख को बात कर रहे थे, तो उनतीस तारीख को कब पता चला पापा को बोला नहीं जा रहा?
मेरे को सुबह में फ़ोन गया तो मैं फ़ोन करा, जो लोग मेरे पापा के साथ में रहते थे चेले ओले जैसे नंदलाल है, तो मैं उसके ऊपर फ़ोन करा, वो घाटी, हाँ उनके उनके ऊपर फ़ोन करा कि मतलब ये लोग हैं मेरे फूआ फूफा मेरे माँ सब लोग मतलब बहनों नहीं सब लोग यहीं पे थे।
अच्छा, उनके साथियों के साथ।
तो मतलब इसी विषय पे मतलब मेरे ऊपर फ़ोन गया तो वो आपके बोल चाल नहीं जा रहा आपके पिताजी का। तो मतलब ये पूछा कोई भी नहीं से मेरे बात नहीं कर रहा, सब लोग रो रहे हैं, ठीक ना। तो मैं उधर से घबरा के अपना टिकट कराया फ़्लाइट का, मेरे पास फ़्लाइट का टिकट है। ये मैं कहा कि चलो अपन कम से कम पिताजी मेरे पापा से भेंट हो जाएगा, लेकिन ये सारा गलती अशोक ने किया कि ज़बरदस्ती मतलब ये यहाँ से ले गया और रास्ते में चाबियों खोल लिए, ये सब पूरा जो भी रुपया पैसा था सब निकाल लिए। और निकालने के बाद मतलब इसी घर में वो निकालने के बाद फिर दोबारा फ़ोन करके kinnar लोगों को बुलाया। बुलाने के बाद ये सब मिल के इसी में घर में मेरे पिताजी को दफनवा दिया और मेरे से भेंट भी नहीं हो पाया। मैं तड़पता रहा कि मेरे पिता से एक ही बार बस वीडियो कॉलिंग करा था, कम से कम भेंट हो जाएगा।
अशोक कौन है,
अशोक वो मर्दा के डोरसर का रहने वाला है, मेरे पिताजी के साथ ढोलक बजाता था।
क्या करते हैं? अच्छा, अशोक जी हैं, इनके पिताजी के साथ ढोलक बजाते थे और ये बता रहे हैं कि उन्होंने सारी गलती की थी। इसके बारे में तो मुझे सारी बताई पत, मुझे इसको मैं सही से नहीं बोल पाऊँगा कि ये सही थी, क्योंकि उनकी बताने के अनुसार ये कहा जा रहा है कि अशोक जी थे। और सबसे बड़ी बात है कि एक बेटा जो अपने बाप से मिलने के लिए ना तो ट्रेन पकड़ा ना कोई बस पकड़ा, पकड़ लिया फ्लाइट, और उसी फ्लाइट का ये टिकट आपको दिखा दूं दोस्तों, ये टिकट है, टिकट है उनतीस अप्रैल का, जिस दिन इनकी मृत्यु हुई थी, और उसी दिन बारह बजे इनके शरीर को दफना गया था। यानी कि स्वर्गीय जयप्रकाश माला जो इस दुनिया में नहीं है, उनके शरीर को यहीं पे दफना दिया गया। ना तो उनसे के बेटे से मिलने दिया गया, ना तो उनके पूरे परिवार से। था उस समय तो सिर्फ उनकी जयप्रकाश यानी माला की पत्नी थी, उनसे भी हम बात करेंगे। जी बताइए।
खाली उनसे एक बार और बोलना चाहता हूँ, कल से मेरे को दस दिन पहले बात हुआ था, उससे पहले एक हफ्ता के मतलब बाद में बात हुआ था, तो मेरे पापा कह रहे थे कि बेटा आपके पास पैसा वैसा है। मैं बोला कि पापा अभी अढ़ाई महीना हो हुआ आके। मैं कहा कि पापा मेरे पास उतना तो पैसा नहीं है, लेकिन बीस तीस लाख मतलब बीस तीस मतलब हज़ार रुपये दे पाऊँगा, वो भी मतलब सेठ से लेके मतलब पाँच छः महीने तक नहीं आऊँगा, यही बात है।
दे पाऊँ।
तो कह रहे थे मेरे पापा की टेंशन ना लो बेटा, मेरे पास इतना रुपया पैसा है कि आपका तीन पीढ़ी भी खाएगा तो ख़त्म भी नहीं होगा। यही कह रहे थे। वही बतिया को हम सोच के परेशान थे कि आखिर में वो सब कहाँ गया।
और और ये बता रहे थे कि पैसा रखा हूँ मतलब पचास लाख रुपए अभी भी वो मतलब बैंक भी नहीं जमा करे थे। अभी मैं आया जब तो मेरे को बताने वाला बताए, वो बताए थे मेरे पापा कि पचास लाख रुपया है, ठीक ना। तो बताए कि ये मतलब यहाँ पे झोरा में पैसा रुपया कस के अशोक ने घर को लेके गया।
बाप कैसा भी हो, किसी भी तरह का हो, हमेशा वह सोचता है कि मैं भले ही किसी तरह गंदगी में जीवन बिता लूं, लेकिन मेरा बेटे को जीवन अच्छी तरह से बीतना चाहिए। बच्चे को समझने के लिए, बच्चे की बात जानने के लिए उन्होंने कहा बेटा बीस हज़ार रुपया की व्यवस्था कर सकते हो तो करो। लेकिन जब नहीं हो पाया, इसके बाद उन्होंने कहा बेटा अभी मैं ज़िंदा हूँ, अगर मेरे पास इतना पैसा है कि मैं तुम्हें तीन पीढ़ी तक खिला सकता हूँ, यानी तीन पीढ़ी तक बीत जाएगी, तुम खा सकते हो।
वो तो एक डेढ़ लाख रुपया
लेकिन अच्छा ये बताइए कि अब अब समय जो है गुजरता गया, मैं जानना चाहूँगा कि जब आपसे बात हुई थी उस समय पापा जी की तस्वीर कैसे थे?
जी अच्छे थे, कोई दिक्कत ही नहीं था।
हम्म।
बस साल पहले का फोटो है, मेरे साथ में पापा थे जब थे, अच्छे थे, अभी कोई दिक्कत नहीं था।
दोस्तों ये तस्वीर है पापा की, उनके तीन साल पहले की तस्वीर है। आप देख सकते हैं कि ये इनके बेटे हैं और ये इनके पापा जी हैं और ये भी वही तस्वीर है। दिख रहा है जैसे किन्नर समाज की तरह दिख भी रहे हैं।
और ये बहुत पुराना है।
और ये बहुत पुराना तस्वीर आप देख सकते हैं। ये ये है टीका उका लगा करके साड़ी पहन करके रखे हुए हैं।
और ये गांव का फोटो है अपने, जब मेरा
और और सबसे बड़ी बात, जब शुरुआत हुई थी तो ये जब अपने गांव में रहते थे तो इसी तरह उनका चेहरा था, लगता था कि आ, इनकी दादी ने शादी भी किया, इनका शादी करने के बाद अब ये परिवार भी चला अच्छी तरह से, लेकिन पैसा कमाने का रास्ता नहीं था, तो इसके बाद ये लोग ये रास्ता पकड़े।
वो जब बारिश
ये कैसी तस्वीर है?
वो ख़त्म हो गया जब मेरे पापा ने
जब पिताजी गुजर गए थे इनके, तब ये तस्वीर थी। अच्छा, इस तस्वीर कैसे आपको शक हुआ?
मेरे मैं जब जब मेरे ऊपर ये व्हाट्सअप गया तो मैं देख के बहुत परेशान हो गया कि आखिर में मेरे पापा अट्ठाईस तारीख के बात हुआ, अभी अच्छे दिख रहे थे, आखिर में इनके हुआ क्या अचानक। तो मैं फ़ोन करा, आ, मतलब फ़ोन फ़ोन तो नहीं कर पाया, लेकिन ये तस्वीर देख के मैं बहुत परेशान था कि अचानक इनको हो क्या गया।
हम्म हम्म
जब वीडियो कॉलिंग में बात करा था अट्ठाईस तारीख को, तो उनतीस तारीख को ये घटना गई, मतलब मेरे ऊपर फ़ोन गया कि आपके पिताजी का बोल चाल नहीं जा रहा है।
यानी कि इस तस्वीर को, ये तस्वीर देख करके इनको टेंशन हुआ कि कहीं ना कहीं मेरे पिताजी की हत्या तो नहीं हुई है। लेकिन समय गुजर गया, आज हो गया लगभग तीन महीने। अब इनसे जानते हैं कि तीन महीना पहले आप कहाँ थे?
जैसे ज़मीन के कागज़ वागज़ था तो ज़मीन के कागज़ पूरे किन्नर लोग उठा के लेके चले गए थे। ये कह रहे दस दिन मिल जाएगा, पंद्रह दिन में मिल जाएगा, तो चालीस दिन पे दिए
नहीं, चाबी भी ताला लेके चले गए थे इसका।
न। बक्सा उक्सा तो पूरा तोड़ा तड़ा है अभी, मतलब है वैसा ही पड़ा है। लेकिन उसमें जब ये जब दिए ये लोग ये वीडियो वीडियो बना के मतलब चालीस दिन पे दिए, जो रजिस्ट्री थी वसीयतनामा मेरे नाम से था, तो मतलब ये बना के दिए। फिर उसके धीरे धीरे मतलब दो महीना निकल गया। दो महीना निकलने के बाद अब समझ में नहीं आ रहा था यहाँ पे कोई अपना कोई दिखाई दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पे कौन मेरा सपोर्ट करेगा।
तो मतलब मैं मैं क्या करा कि गया वकील से एप्लीकेशन लिखवाया और जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक के पास भेज दिया डाक द्वारा, मतलब रजिस्ट्री रजिस्ट्रेशन है वो मेरे पास है, यहाँ पे देख लीजिए।
रजिस्ट्री भी है।
जी, जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक का यहाँ पे मतलब दोनों दो जगह टिकट है।
डर था कि मेरे पिताजी को कहीं कुछ ऐसी घटना उनके साथ तो नहीं की गई, लेकिन जब इन्होंने कोशिश किया कि मैं अपने पिताजी के शरीर कैसे निकाल पाऊँ, लगभग दो दो महीने गुजरने के बाद ये सोचा कि लगता है पिताजी को कुछ हुआ है, अब मैं एप्लीकेशन डालूंगा जिलाधिकारी के पास थाने में कि कम से कम मेरे पिताजी की लाश को निकलवाई जाए, यानी कि पार्थिव शरीर को निकलवाई जाए। और इसके बाद उसका क्या चाहते हैं आप?
अभी उससे पहले ये लोग जो अशोक थे, उससे पहले ये कह रहे थे कि जो निकालेगा लसिया उसका हाथ काट डालूंगा।
हाँ,
ये अशोक जो मेरे पिताजी के साथ रहता था वही कह रहा था ये बतिया। तो मैं ये कह रहा था कि यहाँ पे कोई सबसे पहले यहाँ पे यहाँ पे मतलब कार्रवाई के द्वारा, कानून के द्वारा नियम से चलना पड़ेगा, तभी कोई हो पाएगा, नहीं तो यहाँ पे कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है।
आप किस जाति के हैं?
हम चमार है सर।
यानी दलित जाति, दलित हो या ब्राह्मण या क्षत्रिय या किसी भी जाति का हो, मैटर ये नहीं करता। जब घटना हुई है तो हुई है, और ये जघन्य अपराध है। हम लोग इस वीडियो को नहीं बनाते, कहीं ना कहीं इस बात का दुख है कि जो व्यक्ति अपने घर को कितनी सजा करके पैसा इकट्ठा करके बनाया होगा, उसी घर में जब उस व्यक्ति की इस लाश को दफना दिया गया होगा तो कहीं ना कहीं इस यह बात रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। उस समय कोई था या नहीं था, हम मामी उनकी मम्मी से पूछते हैं।
देखिए वो चाची
आइए तो थोड़ा सा आप आंटी जी ये बताइए, आ, ये दिया जलाती हैं क्या आप?
उहे आवत रहलन सन त दिया जरावत दिया लेहन जरा दिह, तब जरा देत रहनी ह।
अच्छा, कहते थे आपको दिया जलाने के लिए।
हाँ, आके जरावत रहलन त हमहू हमहू जराइत रहनी ह।
अच्छा, उस समय जब आपके साथ ये घटना उनके साथ हुई थी तो उसमें पता है आपको? पता है क्या क्या हुआ था इनको?
ना बतौनी ह, कहनी न दे सारा बाबा त तुम अइबू का ऐसे ही अशोक बोलन।
तबीयत तबीयत जो था, तबीयत खराब था और कोई बीमारी नहीं थी इनको,
ना ना ठीक हो गेलन, बुखार खाली रहे।
खाली बुखार था।
हाँ, आ जब मटिए हंस गेल बा त खुद दिए जरा, हम नहीं खियत खुद रोवतनी, तकलीफ होता इतना, तबीयत खराब हो गेल बाटे।
अच्छा, इस घर में कितने महीने बाद आई हैं आप? दफनाने के बाद कितने महीने बाद आई हैं आप?
शुरू से सत्ताईस अट्ठाईस परिवार
शुरू से जैसे बटले बानी हम।
दफनाया गया था उस समय थी आप, फिर यहाँ से निकल के गए?
जी
घर में बंद कर देलन जा, अंदर घर में, आ मैं आदमी के गेट में बंद कर देले रहन जा।
बता दो। और और
बरफ उरफ न आनल हित ना तलन जा त अशोक बरियाई कैलन कि बाप के मुँह ना देखी बेटा। आई के सरफ चढ़ावत रहलन जे, गांजा चढ़ावत रहलन आई आई के आ कहत रहलन। ई कहली हम पतोहिया कि तू बाप हव, बाप बुझत रहनी है जा त ना देख काहे के मुअल माटी के मुँह देखे दी। हम कहले रहनी है न जे छुई न ओकर हाथ काट ले मर जाई, त ऐसे कहले रहलन।
अब यह बात सामने आ रही कि बार बार अशोक का नाम लिया जा रहा है। अशोक कौन है? अशोक के साथ इन परिवार से क्या रिश्ता था? अशोक क्या चाहते थे? यहाँ के जितने भी थानेदार महोदय हैं, विधायक सॉरी जितने भी यहाँ जिन लोगों के पास पेपर पहुँचा है, गाजीपुर ज़िले के जितने लोगों के पास ये पेपर पहुँचा है, कृपया इस पर कार्रवाई करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर इसी तरह छोड़ दिया जाएगा तो कहीं न कहीं ये लोग घुट घुट के मर जाएंगे, तो फिर हमारा शासन प्रशासन किसी काम का नहीं आएगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा, और मैं चाहूँगा कि जितने भी लोग वीडियो को शेयर कर रहे हैं, कम से कम ऐसी जघन्य घटना को हमेशा आपको आवाज़ देने की ज़रूरत है, आपको कंधा देने की ज़रूरत है, आपको हाथ देने की ज़रूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। आप देख।